Hello friends, welcome back. I am Vivek Singhal from tradingwithvivek.com और आज हम बात करने वाले हैं paytm के बारे में। paytm को लेकर मैं पहले भी दो बार वीडियोस बना चुका हूं और ये जो मैंने वीडियो बनाई थी, एक वीडियो बनाई थी मार्च फर्स्ट 2022 को, ऑलमोस्ट एट नाइन मंथ्स बैक, और उससे पहले मैंने वन ईयर बैक इसकी वीडियो बनाई थी जब इसका आईपीओ आया था और लिस्ट होने के बाद सिर्फ टू डेज हुए थे नवंबर ट्वेंटी थर्ड 2021 को। तो अगर हम नवंबर 2021 को, ट्वेंटी थर्ड 2021 को देखने लगे तो उस टाइम जो प्राइस था वो प्राइस था 1495 और उस प्राइस से अभी तक अगर हम देखें कि स्टॉक प्राइस कितना डाउन है तो आज की डेट में after one year this is down by 56%, तो 56% डाउन है। और जब दोबारा से वीडियो बनाई थी इसकी तब मार्च फर्स्ट 2022 को बनाई थी, तो मार्च फर्स्ट 2022 को भी इसका प्राइस ऊपर ही था, अच्छा खासा ऊपर, मीन्स पहले वाले से डाउन जा चुका था, लेकिन उसके बावजूद भी 795 वाज द प्राइस उस टाइम पर, और 795 से भी ये नीचे गया। नीचे जाने के बाद में और ऊपर वापस से इसने एक बाउंस बैक दिखाया, यहां से नीचे गया, बाउंस बैक दिखाया, लेकिन सेम ही लेवल से इसने वापस से नीचे आना शुरू कर दिया। मैं इसकी अगर टेक्निकल्स की आपको बात करने लगूं तो टेक्निकल्स में यहां पर ये एक कप विद हैंडल पैटर्न बना था और कप विद हैंडल पैटर्न का जो टेक्निकल टारगेट था वो ऑलमोस्ट शायद यहां पर अचीव हुआ। अगर हम चेक करने लगे अचीव नहीं हुआ, हाफ तक ही गया और उसके बाद में नीचे आ गया। तो यहां पर कप विद हैंडल पैटर्न क्यों फेल हुआ? जैसे मैं हमेशा कहता हूं कि आ, हमें सबसे पहले बिजनेस को इंपॉर्टेंस देनी चाहिए। जब बिजनेस समझ में आ जाए, अच्छा समझ में आ जाए, उसके बाद ही हमें फाइनेंशियल्स पर जाना चाहिए। और जब फाइनेंशियल्स कंपनी को यहाँ पर हमारी एनालिसिस को अप्रूव करे कि फाइनेंशियल्स अच्छे हैं, then only we should move ahead कि उसके टेक्निकल्स चेक किए जाएं। और टेक्निकल्स भी जब यहाँ पर परफॉर्म मींस एक पर्टिकुलर सेटअप बने तब हमें उसमें एंट्री लेनी चाहिए। लेकिन अगर सिर्फ टेक्निकल एनालिसिस तो कह रही है कि एंट्री कर लो, लेकिन वहां पर बिजनेस एंड फंडामेंटल्स सपोर्ट नहीं कर रहे हैं तो हमें एंट्री नहीं लेनी चाहिए। इसीलिए मैं हमेशा सबसे पहले बिजनेस देखते हैं हम लोग, उसके बाद में फाइनेंशियल्स देखते हैं, उसके बाद टेक्निकल्स पर जाते हैं, क्योंकि अगर टेक्निकल्स तो यस कह रहे हैं और फाइनेंशियल्स यस नहीं कह रहे हैं तो हमें उसमें एंट्री नहीं करनी चाहिए। इस बात का हमेशा ध्यान रखने की जरूरत है। तो यहां भी ये टेक्निकल इसीलिए फेल हुआ क्योंकि company was a loss making company till that time also. अगर हम देखने लगे तो आज तक कंपनी ने प्रॉफिट देखा ही नहीं है कि प्रॉफिट कहते किसे हैं। They don't know how to make money actually. तो uh, इस पर्टिकुलर पूरे बिजनेस को हम क्या कहेंगे? मैं तो इस पूरे बिजनेस को एक स्कैम का नाम ही दूंगा, और वो स्कैम इसलिए because this is a listed company now. Listed होने के बाद में इस तरह की परफॉर्मेंस ये कभी भी अच्छी बात नहीं है। जब तक कंपनी लिस्टेड नहीं थी तब तक आ, आ, कुछ ही लोगों के हाथ में इसकी ओनरशिप थी, लेकिन आ, जब कंपनी को लिस्ट किया जाता है तो यहाँ पर आ, आ, कुछ नैतिक जिम्मेदारियां होती हैं, क्योंकि माइनॉरिटी शेयर होल्डर्स के पैसे लगे होते हैं। न्यूज़पेपर में आपकी एडवर्टीजमेंट आई होती है कि आ, इसका आईपीओ आने वाला है, इतने परसेंट ग्रोथ दिखाई जाती है और वो ग्रोथ सिर्फ और सिर्फ रेवेन्यू टर्म्स में होती है। नेट प्रॉफिटेबिलिटी की अगर हम बात करने लगे तो नेट प्रॉफिट तो आज तक आ, आ, किसे कहते हैं वो पता ही नहीं है आप लोगों को। और नेट प्रॉफिट में ऐसा नहीं है कि यहाँ पर एबिटा जैसी जो बातें की जाती हैं स्टार्टअप्स में वो प्रॉफिट हो, यहाँ पर ऑपरेटिंग लॉस है consistently year to year, quarter on quarter, quarter over quarter. तो यहाँ पर किसी भी तरीके से कोई भी आप फॉर्मूला लगा लो, ये कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी है। इसीलिए मैंने जब एक साल पहले वीडियो बनाई थी और उस टाइम पर भी मैंने साफ-साफ यही बोला था कि इस कंपनी से दूर रहने की जरूरत है। जब मैंने ऑलमोस्ट एट नाइन मंथ्स पहले इसकी वीडियो, वीडियो बनाई थी तब भी मैंने यही चीज बोली थी कि इस कंपनी से दूर ही रहने की जरूरत है। और अभी भी, क्योंकि बहुत सारे लोग ये कहते हैं विवेक भाई इस तरह की कंपनीज की जब रेवेन्यू बढ़ती है ना तब इनके नेट प्रॉफिटेबिलिटी निकल कर आती है। मैं एक छोटा सा क्वेश्चन करता हूं उस मीन्स उस उस थॉट प्रोसेस को लेकर कि जब 551 करोड़ की इनकी सेल्स थी तब इनका नेट लॉस था 284 करोड़। हमने ये कहा कि जब रेवेन्यू डबल हो जाएगी तो शायद इनके खर्चे सेम रहेंगे और इनका प्रॉफिट यहां से आ, निकल आना शुरू हो जाएगा। तो आ, जून 20 से लेकर यहां पर सितंबर 21 तक इनकी रेवेन्यू डबल हो गई। हम देख सकते हैं 551 से 1086 हो गई। तो इनके खर्चे यहां पर आ, जो पहले लॉस 284 करोड़ था तो यहां तो लॉस खत्म हो जाना चाहिए था, क्योंकि हम यही बात कहते हैं ना कि रेवेन्यू बढ़ेगी तो वॉल्यूम आएगा, वॉल्यूम के चलते यहाँ प्रॉफिटेबिलिटी आएगी। तो लेकिन इनका तो लॉस भी यहाँ पर डबल हो गया, यहाँ तो कोई इंपैक्ट ही नहीं आया। उसके बाद में अभी लास्ट सितंबर से लेकर जो लेटेस्ट क्वार्टरली रिजल्ट्स आए हैं 1900 करोड़ यहां पर रेवेन्यू इनकी डबल हो गई। लेकिन अगेन फिर से सेम चीज कही जा सकती थी कि जब रेवेन्यू यहां से डबल हो जाएगी तो वॉल्यूम आएगा बिजनेस में और इनके खर्चे सेम रहेंगे और प्रॉफिटेबिलिटी आ जाएगी। लेकिन यहां तो फिर से लॉस इनका बढ़ गया। एक्चुअल में इस कंपनी को कभी प्रॉफिट बनाना आता ही नहीं है। उसका एक रीजन है। उसका रीजन क्या है, ये जिस मॉडल पर काम करते हैं इनका मॉडल क्या है, इनका मॉडल है ऑनलाइन पेमेंट सर्विसेज को फैसिलिटेट करना। यहाँ पर जितने भी बैंक्स हैं वो सारे इस सर्विस को यहाँ पर फैसिलिटेट करते हैं। जितनी भी आ, आ, पर जो आ, पेमेंट की वाली मशीन होती हैं जो स्टोर्स पर रखी होती हैं वो सिर्फ paytm की थोड़ी होती हैं, वो एचडीएफसी की भी होती हैं, एक्सिस की भी होती हैं यहाँ पर, और आईसीआईसीआई की भी होती हैं, एसबीआई की भी होती हैं, वो तो सभी बैंक प्रोवाइड करते हैं। जहां तक बात है ऑनलाइन पेमेंट की, ऑनलाइन पेमेंट को लेकर मैंने आज तक paytm यूज नहीं किया और बिना paytm को यूज किए still I am able to make the online payments. तो मेरा आईसीआईसीआई बैंक भी सेम सर्विस प्रोवाइड करता है, एचडीएफसी बैंक भी सेम सर्विस प्रोवाइड करता है और बैंक ऑफ बड़ौदा जो सरकारी बैंक्स हैं वो भी सेम सर्विस प्रोवाइड करते हैं। सबके अपने मोबाइल एप्लीकेशन हैं, सब क्यूआर कोड को स्कैन करते हैं और सबसे पेमेंट होती है। तो जब मेरे बैंक अकाउंट से के एप्लीकेशन से सीधी-सीधी पेमेंट होती है तो मैं एक अलग से इंटरमीडिएट यहाँ पर ट्रांजैक्शन के लिए किसी थर्ड पार्टी को क्यों लेकर आऊं, मैं paytm को क्यों लेकर आऊं। बात ये आती है कि paytm यहाँ पर डिस्काउंट देता है, तो डिस्काउंट का फिर रिजल्ट भी तो देख लिया ना, डिस्काउंट जिस तरह का डिस्काउंट की हम काफी लोग बात करते हैं, तो उस डिस्काउंट को लेकर एज ए कंज्यूमर हो सकता है थोड़ा सा फायदा हो जाए, लेकिन उस डिस्काउंट को लेकर एज ए बिजनेस ओनर तो फायदा नहीं है ना। बिजनेस ओनर होने के हिसाब से तो यहाँ पर लॉस ही है। और जब हम स्टॉक मार्केट में ट्रेडिंग की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर जब उस कंपनी के शेयर्स को परचेज करने की बात कर रहे हैं तो यहाँ पर बिजनेस ओनर बनने की बात कर रहे हैं। और अगर ये बिजनेस मॉडल सिर्फ डिस्काउंट के बेस पर ही है और अगर डिस्काउंट देना बंद कर दें तो हम उसको यूज करना बंद कर देंगे, तो यानी कि प्रॉफिटेबिलिटी का यहाँ पर कोई नामो निशान नहीं है, यहाँ पर कोई सेंस नहीं है। अब अगर हम इसमें टेक्निकल में एक बार हम चले जाएं वापस से, तो टेक्निकल्स में वापस से हम क्या देखते हैं कि जिस लेवल से यहां से इसने ब्रेकआउट दिया था कप विद हैंडल पैटर्न बनाकर, टारगेट को अचीव किए बिना ये वापस से नीचे एंटर कर गया। और जो पहले यहां पर रेसिस्टेंस था, ध्यान से समझना इस बात को, जो पहले रेसिस्टेंस था वो उसके बाद में सपोर्ट बना, फिर यहां पर ये सपोर्ट बना, लेकिन नीचे से ऊपर जाकर यही फिर रेसिस्टेंस बन गया, फिर उसके बाद में नीचे वापस से ब्रेकआउट ब्रेकडाउन दे दिया और सेम लेवल इसने फिर से रेसिस्टेंस दिखा दिया। अब इसमें क्या हो सकता है मैक्सिमम, अब इसकी जो सपोर्ट है, इमीडिएट सपोर्ट इसकी ये है, that is 600 के आसपास। अगर हम इसकी एक हॉरिजॉन्टल प्रॉपर लाइन ड्रॉ करने लगे, this is 630, ये इमीडिएट सपोर्ट है। और इमीडिएट रेसिस्टेंस क्या है इसका, इमीडिएट रेसिस्टेंस है जहां पर इसने दो बार रेसिस्टेंस लिया है, that is 743। आ, मेरे हिसाब से 743 तक भी जाने का इसमें आ, कोई आ, मुझे रीजन नजर नहीं आता कि ये 743 भी क्यों जाएगा। कंपनी मींस कोई भी ऑपरेटर इसको 743 तक लेकर भी क्यों जाएगा, क्योंकि ऑपरेटर के लिए भी किसी स्टॉक को ऊपर ले जाने के लिए कुछ तो बाइंग करनी पड़ती है। और इस तरह के पथेटिक फाइनेंशियल्स को लेकर कोई भी ऑपरेटर अपने पैसे वहां पर क्यों इन्वेस्ट करेगा। अब एक मैं आपको छोटा सा कंपैरिजन करके दिखाता हूं। यहां पर जब हम बात कर रहे हैं paytm की, तो paytm की सेल्स यहां पर क्वार्टरली सेल्स कितनी है 1914 करोड़ और ईयरली सेल्स कितनी है six hundred six thousand five hundred ninety one crore और लॉस कितना है 2700 करोड़। यानी कि जितना मीन्स ये नंबर समझ से बाहर है किसी भी एंगल से। उसके बाद में इसी को हम एक बार कंपेयर करते हैं आदित्य बिरला कैपिटल से, और आदित्य बिरला कैपिटल को जब हम देखते हैं कितने करोड़ की पूरी कंपनी है, मार्केट वैल्यूएशन कितनी है 31,000 करोड़ की, और paytm की मार्केट कैपिटलाइजेशन कितनी है 42,000 करोड़ की। यानी कि paytm की मार्केट कैपिटलाइजेशन आदित्य बिरला कैपिटल से बड़ी है। और आदित्य बिरला कैपिटल में सारे बिजनेसेस आते हैं। यहाँ पर होम लोन आता है, पर्सनल लोन आता है, टू व्हीलर लोन आता है, फोर व्हीलर लोन आता है, यहाँ पर सभी तरह के इंश्योरेंस आते हैं, यहाँ पर सारे म्यूचुअल फंड्स आते हैं, इसमें पीएमएस आता है, इसमें लोन अगेंस्ट सिक्योरिटीज आता है और यहाँ पर स्टॉक ब्रोकिंग आती है। Aditya Birla Capital is a complete integrated financial service provider सभी तरह की। और जहां पर हम प्रॉफिटेबिलिटी की बात करने लगे तो प्रॉफिटेबिलिटी को देखकर आप दंग रह जाओगे कि जितना आदित्य जितना paytm यहां पर एवरी क्वार्टर लॉस करता है ना 500 करोड़ के आसपास का, उतना आदित्य बिरला कैपिटल यहां पर प्रॉफिट करती है। And Aditya Birla Capital has posted highest ever quarterly numbers, इतने अच्छे नंबर्स कभी नहीं आए। और अगर आप इस कंपनी की ग्रोथ देखने लगो then 2700 करोड़ से लेकर 24,000 करोड़ तक की रेवेन्यू आ गई है within 7 years and 300 crore के नेट प्रॉफिट से 1900 करोड़ का नेट प्रॉफिट आ गया है, 1900 करोड़ का नेट प्रॉफिट। और इसी के अगेंस्ट यहां पर अगर हम paytm की बात करने लगे then 2700 करोड़ का लॉस, 2700 करोड़ का लॉस कमाने वाली कंपनी आदित्य बिरला कैपिटल से ज्यादा मार्केट कैपिटलाइजेशन रख के बैठी हुई है। ये सस्टेनेबल फिगर्स हैं क्या? ऐसा कौन सा काम है जो आज की डेट में आदित्य बिरला कैपिटल क्यों कर पा रही है प्रॉफिटेबिलिटी पर और paytm क्यों नहीं कर पा रही है? क्योंकि paytm में यहाँ पर लॉयल कस्टमर नहीं है, सिर्फ paytm के पास वो कस्टमर है जो कस्टमर डिस्काउंट चाहता है कहीं ना कहीं, और डिस्काउंट चाहने वाले कस्टमर्स जिस बिजनेस ग्रुप के पास होते हैं वो बिजनेस ग्रुप सिर्फ रेवेन्यू तो इंक्रीज कर सकता है, वो प्रॉफिटेबिलिटी कभी नहीं ला सकता। यहां पर प्रॉफिटेबिलिटी लाने के लिए आपके ब्रांड की वैल्यू होना इंपॉर्टेंट है। आपने कस्टमर्स को आ, कुछ रियल सर्विसेज प्रोवाइड करके उनकी लाइफ में वैल्यू एडिशन करना होता है, जिसके बदले कस्टमर पेमेंट करता है और वो पेमेंट आपके खर्चों से ज्यादा होती है, तभी तो बिजनेस करने के लिए आए हैं। यहां पर paytm का जो मॉडल है वो बिल्कुल भी सक्सेसफुल मॉडल नहीं है। We need to understand this. मैंने आपको आदित्य बिरला कैपिटल का जो यहां पर कंपैरिजन करके दिखाया वो इसलिए कि आप दो चीजों को यहां पर फिगर आउट कर सको। कुछ लोग कहते हैं ये टेक्नोलॉजी वाला बिजनेस है, इसमें कौन सी टेक्नोलॉजी है यार? इसमें कोई भी टेक्नोलॉजी नहीं है, क्योंकि जितनी टेक्नोलॉजी यहां पर paytm यूज कर रहा है सारी सेम ही टेक्नोलॉजीज फाइनेंशियल सर्विसेज में आदित्य बिरला कैपिटल भी यूज कर रही है। और Aditya Birla Capital is making thousands of crore rupees of net profit every year, whereas Paytm is losing thousands of crore rupees of amount every year. और uh, फिर भी उसके बाद uh, यहाँ पर paytm की मार्केट कैपिटलाइजेशन ज्यादा है। तो अभी जो uh, यहाँ पर स्टॉक प्राइस है paytm का 651, यहां से क्या किया जाए विवेक भाई, आप ये भी तो बताओ। तो देखो मैं तो इसमें बेरिश हूं, क्योंकि जब तक प्रॉफिटेबिलिटी नहीं आएगी तब तक ये स्टॉक में कुछ भी दम नहीं रहेगा। जो मार्केट कैपिटलाइजेशन अभी इसकी 40,000 करोड़ रुपीस नजर आ रही है, 42,000 करोड़ रुपीस नजर आ रही है, ये यहां से 10,000 करोड़ भी रह सकती है, ये 8,000 करोड़ भी रह सकती है, 7,000 करोड़ भी आ सकती है। और ये कंपनी जब तक रोल अपना मॉडल चेंज नहीं करेगी तब तक ये कहीं भी जा सकती है। ये सिर्फ पैसा खोने के लिए आए हैं, उससे ज्यादा कुछ नहीं। ये अब पुरानी बातें हो जाएंगी कुछ ही सालों में कि कोई भी कंपनी लॉस मेकिंग कंपनी बनाकर कस्टमर्स बेस को तैयार किया, उसके बाद में लाखों करोड़ की कंपनी बनाकर लिस्ट किया, अपने पैसे यहाँ से निकाल लिए क्योंकि पब्लिक को सब्सक्राइब कराया गया। पब्लिक को सब्सक्राइब कराने के लिए रेवेन्यू में कितनी ग्रोथ आई, कितने नंबर्स कस्टमर्स यहाँ पर ग्रोथ आए और हम एक टेक्नोलॉजी कंपनी है, वो सब कहानियां यहाँ पर बनाई गई और जनरल पब्लिक का पैसा लग गया। तो यहाँ पर जनरल पब्लिक को समझदार होने की जरूरत है, अदरवाइज मार्केट में अपने प्रोडक्ट को सेल करने वाले तो बैठे ही हैं। यहाँ पर आपने चूज करना है, प्रोडक्ट तो सेल होंगे ही, ये जिंदगी बिना प्रोडक्ट के सेलिंग के नहीं चल सकती, लेकिन आपने डिसाइड करना है कि कौन सा प्रोडक्ट कितनी वर्थ में, कितने प्राइस पे करके वर्थ है और कौन सा प्रोडक्ट यहाँ पर कितना प्राइस पे करके वर्थ नहीं है। तो यहाँ समझदार बने, यहाँ पर सीखने की जरूरत है। अगर यहाँ पर आपने सब्सक्राइब नहीं किया चैनल को, आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें और दोस्तों के साथ शेयर नहीं किया तो शेयर कर लें और अपने आप को सतर्क रखें। यहाँ पर फाइनेंशियल्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं, तो किसी भी स्टॉक को परचेज करने से पहले खुद से अपने लैपटॉप पर, मोबाइल पर, स्क्रीनर डॉट इन पर जाकर यहाँ पर डेटा देखें या फिर बाकी जो भी वेबसाइट आप यूज करते हो वहां जाकर डेटा देखें और जब फाइनेंशियल्स स्ट्रॉन्ग नजर आए then only technical analysis को यूज करें, अदरवाइज टेक्निकल एनालिसिस यहाँ पर हेल्प नहीं करेगी अगर बिजनेस और फंडामेंटल्स फाइनेंशियल्स यहाँ पर सपोर्ट नहीं कर रहे होंगे। कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, तब तक मजे करो यार। Thank you so much, have a nice day.